अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज की वीडियो में आपको पिछले दो साल यानी 2021 और 2022 के टॉप 10 Emotional और Heartbreaking serials देखने को मिलेंगे। इन ड्रामास ने देखने वालों के दिलो दिमाग पर गहरा असर डाला। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल गुड्डू। जियो टीवी पर एक Emotional और Heartbroken serial स्टार्ट हुआ है जिसका नाम है गुड्डू। ड्रामा गुड्डू की हसास मौजू पर जज्बाती मंजरकशी की गई है। नन्हे किरदार गुड्डू के इर्द गिर्द घूमती इस कहानी में घर का नासाजगार माहौल जब मासूम जहन पर असरअंदाज होगा तो घर की चार दीवारी में सितम करने वालों से गुड्डू फरार हो जाएगा। अपना साहिबान छोड़कर सड़कों पर रुलते मासूम गुड्डू के जज्बात ने नाजरीन को भी अश्कबार कर दिया है। दिल को छू लेने वाली इस कहानी में और कितने नशेब फराज आएंगे, गुड्डू पर ढाई गई ज्यादतियों का एहसास कैसे किया जाएगा, ये सारा अहवाल इस कहानी में आप देखेंगे। ड्रामे की कास्ट में अली अब्बास, फातिमा आफंदी, फलक शहजाद, सुहेल समीर, किंजा मलिक, कंवल खान, सलीम महराज, मदीहा रिजवी, बाबर खान, टीपू शरीफ, हुमैरा बानो, राशिद फारूकी, सैन अफजल, साइमा खान और दीगर शामिल हैं। ड्रामा सीरियल रंग महल। रंग महल में एक Emotional और दिल टूटने की कहानी है। इस ड्रामे में आपको हीरो से ज्यादा विलन की मकबूलियत देखने को मिलेगी। ये विलन का रोल अदा किया था हुमायूं अशरफ ने। ड्रामा सीरियल रंग महल में ये एक मनफी किरदार कर रहा है। ये निहायत बदकिरदार, मुनाफिक और मीसने इंसान का रोल प्ले कर रहा है, लेकिन इसके एक्सप्रेशंस, डायलॉग डिलीवरी शानदार है। सोशल मीडिया पर बहुत सी लड़कियों की राय ये है कि कभी आज तक कोई पाकिस्तानी विलन पसंद नहीं आया, लेकिन हुमायूं अशरफ की हम फैन हो गई हैं। इमरान अब्बास ने एक सीरियल में नेगेटिव रोल किया था, तब से वो व्यूअर्स को बुरा लगने लग गया, लेकिन ये वाहिद इंसान है जिसने विलन का किरदार किया और व्यूअर्स को अच्छा लगने लग गया। ऐसी गजब ड्रेसिंग है और क्या कपड़े प्रेस होते हैं इसके, एक बल नहीं दिखता। सबसे Emotional डायलॉग उसकी बीवी लड़ते हुए कहती है, एहसान मानो मेरा, मैंने तुम्हें बेटी पैदा करके दी है, बेटी एबनॉर्मल होती है। तो हुमायूं अशरफ कहता है, हाँ बेटी तो पैदा कर दी, न देखने की न दिखाने की। ड्रामा सीरियल चौराहा। चौराहा जियो टीवी का एक Emotional ड्रामा सीरियल है। ड्रामे में दिखाया गया है कि एक नौजवान और मासूम लड़की जोया को जुनेद के एक घिनौने जुर्म का निशाना बनने के बाद बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। एक मुतवस्सित घराने से ताल्लुक रखने वाली जोया एक नौजवान और भोली लड़की है जो अपने वालिद के मौत के बाद अपनी माँ और खाला के साथ रहती है। जोया की वालदा शीरी की ख्वाहिश है कि उनकी बेटी अपनी तालीम मुकम्मल करे और खुद मुख्तार हो, लेकिन वो फेसबुक की दोस्तियों में पड़कर खुद को अगवा के मोड़ तक ले जाती है। इसके बाद उसके साथ ऐसे हालात पेश आते हैं कि देखने वाले खुद Emotional हो जाएंगे। ड्रामा सीरियल वफा बेमोल।
वफा बेमोल 2021 का हार्ट ब्रेकिंग और इमोशनल ड्रामा है। ड्रामे ने पाकिस्तानी माशरे की दकियानूसी तस्वीर कशी की, जहां एक लड़की को हर हाल में अपने ससुराल वालों का एहतराम करना पड़ता है और घरेलू सियासत का शिकार बनकर अपनी इज्जत नफ्स की जंग लड़ती है। कोमल मीर और अली अब्बास की कास्ट के साथ वफा बेमोल में मुख्तलिफ मसाइल का अहाता किया गया है कि माशरे में नस्ली फ़र्क हमारे ख़ानदानी निज़ाम को कमज़ोर कर रहा है और कैसे हानिया को एक बहू के रूप में अपने ससुर की बदतमीजी को बर्दाश्त करना पड़ता है और अपने रिश्ते को कायम रखने के लिए कैसे मुश्किलात का सामना करती है। इस सीरियल में ये सवाल उठाया गया है कि क्या मर्द को हक है कि बगैर तहकीक किए अपनी बीवी को कसूरवार मान ले? क्या अजहर को सिक्के का दूसरा रुख नहीं देखना चाहिए था जब अचानक सब कुछ हानिया के खिलाफ होने लगा? सीरियल में मजीद दिखाया गया कि घर की बुनियादी जिम्मेदारियों के दौरान खवातीन हमेशा मनफी मनसूबाबंदी में मुलव्विस रहती हैं। ड्रामा सीरियल दरार। दरार एक इमोशनल ड्रामा सीरियल है। मोहब्बत, ख्वाबों और जुनून की कहानी है। ड्रामा लव ट्रायंगल है। इरहा, जो कि सादा लौह लड़की है जो अपने वालदैन की मौत के बाद अपने चचा के खानदान के साथ रहती है। उसकी कज़न सजल एक पुरकशिश नौजवान लड़की है जो शाहाना तर्ज जिंदगी गुजारने के अपने ख्वाबों को हासिल करने की ख्वाहिश रखती है। जिंदगी में तमाम आसाइशें जल्द हासिल करने के लिए सजल अपने आप को ऐसे मर्दों से घिरा रखती है जो उसकी ख्वाहिशात को पूरा कर सकते हैं। इरहा की जिंदगी एक खुशकिस्मती से मोड़ लेती है जब शहीर अहमद कामयाब बिजनेसमैन उससे मोहब्बत करते हैं। शहीर फितरत में आजिज और नरम गुफ्तार है, ताहम उसकी तारीख पहलू से कोई वाकिफ नहीं। अपनी अच्छी किस्मत पर हैरान और शकी इरहा उससे दूर रहने की कोशिश करती है। इरहा की हिचकिचाहट के बावजूद शहीर पीछे हटने से इनकार करता है और उससे शादी करने पर बजिद है, जबकि इरहा एक अहम फैसला करने के दौराहे पर है। सजल उनके लव में ट्रायंगल के तौर पर दाखिल होती है और सब बर्बाद कर देती है। ड्रामा सीरियल परदेस। ARY Digital का ड्रामा परदेस एक इमोशनल स्टोरी ड्रामा है। ये एक नए आइडिया पर मबनी ड्रामा था जिसमें बैरून मुल्क काम करने वाले पाकिस्तानियों के मसाइल पर तवज्जो दिलाई गई थी कि इसके नतीजे में उनके करीबी खानदान को क्या नुकसान उठाना पड़ता है। परदेस एक किस्म का ड्रामा है जो आप पर धीरे धीरे अपना असर करता है। इसने दो नस्लों की कहानी का अहाता किया और मजीद रोशनी डाली कि इस तरह की सिचुएशन के असरात कितने गहरे होते हैं। ड्रामे के director Marina Khan, producer six sigma plus production, जबकि कास्ट में सरमद खोसर, शाइस्ता लोधी, दुर्रेफिशा, अफान वहीद, हम्माद शुएब, बुशरा अंसारी, गौहर रशीद, अतीका ओढ़ो, अतीक मोहसिन, हिना जावेद और दीगर हैं। ड्रामा सीरियल वहशी। वहशी को हम मोस्ट इमोशनल और हार्ट ब्रेकिंग सीरियल कह सकते हैं क्योंकि ड्रामे में बहुत टची सिचुएशन दिखाई गई हैं। ड्रामा दो खानदानों पर मरकूज है, एक वो जिसमें बच्चों को प्यार और देखभाल से नवाजा जाता है और दूसरा जहां वो जहनी और जिस्मानी तौर पर उनके बाप के हाथों ज्यादती का शिकार होते हैं।
मुनीर अपनी बीवी के लिए एक हमदर्द और प्यार करने वाला शौहर और अपने इकलौते बेटे आसिफ का दोस्ताना और ख्याल रखने वाला बाप है। वो अपने करियर में बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहिरा करता है और दफ्तर में आला ओहदे पर तरक्की पाता है। एक दिन काम से घर वापस आते हुए उसका सामना डाकू से होता है जो उसे उस वक्त गोली मार देता है। नजीब एक बदतमीज आदमी है जो बेटे की ख्वाहिश रखता है। वो अपनी दोनों बेटियों को बदकिस्मत समझता है। माली कर्जों में डूबकर उसे दिल का दौरा पड़ जाता है और वो भी अपनी फैमिली को तन्हा छोड़कर चला जाता है। ड्रामा सीरियल बेबसी। बेबसी एक इमोशनल और पॉपुलर सीरियल है। ड्रामे में नीली और शबाना बहनें हैं जो एक पसमानदा मुतवस्सित घराने से ताल्लुक रखती हैं। नीली अपनी सहेली समीना की जीन्स और शर्ट पहनी ऊंची आवाज में मौसीकी सुन रही होती है, जिस पर उसकी माँ उसे डांटती है। उसके वालिद तमीजुद्दीन एक कलील मिजाज शख्स हैं और बेटा न होने की वजह से अपनी बीवी और बेटियों के साथ बुरा सलूक करते हैं। ड्रामा सीरियल किस्सा मेहरबानों का। किस्सा मेहरबानों का एक इमोशनल सुपरहिट सीरियल है। किस्सा मेहरबानों का की कास्ट में एहसन खान और मावरा के अलावा मिशाल खान और गजाला कैफी भी शामिल हैं। ड्रामा सीरियल में मोहम्मद अहमद, खुशहाल खान, साबियार नुमान, नुमान हसन और अरीज मोहिउद्दीन ने भी मुख्तलिफ रोल्स निभाए हैं। ड्रामे में एहसन खान को मावरा पर जुल्म सितम करते दिखाया गया है। माशरे में ऐसे मसाइल मौजूद हैं जिनका हमारी खवातीन सामना करती हैं और पाकिस्तानी ड्रामों में ऐसी खवातीन जिनको शादी पर मजबूर कर दिया जाता है, ऐसे ही मसाइल से गुजरती हैं जिन्हें उम्मीद की किरण चाहिए। ये ड्रामे का मरकजी ख्याल है। ड्रामा सीरियल किस्सा मेहरबानों का एक खातून मेहरबानों की कहानी है जो अपनी शादी के बाद नत नए मसाइल का सामना करती है और अपने वालिदैन के साथ रहने पर मजबूर हो जाती है, पर शौहर उसे वापस ले जाकर अलग जुल्म सितम करता है। ड्रामा सीरियल मुश्किल। मुश्किल एक Heart Breaking serial है जो दिखता है वही बिकता है। यही कहावत पाकिस्तानी ड्रामों पर सादिक है। ड्रामा मुश्किल नामी सोप अवाम में बहुत मकबूल हुआ, जिसमें मरकजी किरदार सबूर अली, ज़ैनब शब्बीर और खुशहाल खान ने अदा किए और अदील रज़ा की तहरीर करदा इस ड्रामे की डायरेक्शन अदाकारा और हिदायतकारा मरीना खान ने दी। इस ड्रामे की कहानी स्टार प्लस के तमाम ड्रामों की तरह बुनियादी तौर पर तीन किरदारों के गिर्द घूमती है, जिसमें दो लड़कियां और एक लड़का होता है। लड़कियों में से समीन का किरदार निभाने वाली सबूर अली एक मिसाली लड़की होती है जो सुघड़, ज़हीन, फर्माबरदार और न जाने क्या क्या होती है, जिसमें कोई भी बुराई मौजूद नहीं होती है। जबकि दूसरी लड़की हरीम का किरदार ज़ैनब बशीर ने निभाया है, जो फूहड़, बदज़बान, बेअदब और साजिशी लड़की है। हरीम अपनी यूनिवर्सिटी के टॉम बॉय फराज के इश्क में मुब्तला होती है, मगर उसके वालिद उसका रिश्ता कहीं और तय कर देते हैं। यही वजह है कि ड्रामा बहुत मकबूल हो गया। इस ड्रामे को अपनी वॉच लिस्ट में जरूर शामिल करें। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन, जो कि इमोशनल और Heart Breaking Dramas पर मबनी था। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज।